हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं GyanXp. तो आज के इस टेस्ट में काफ़ी यूनिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो आप इस टेस्ट को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और साथ में ट्रिपल सी एग्जाम की प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.gyanxp.com पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ट्रिपल सी न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, तो यहाँ से आप प्रैक्टिस करते रहिए। ओके, तो आई होप आप सब रेडी होंगे। तो देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन और इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए। सबसे पहला क्वेश्चन है, स्मार्टफोन में किस प्रकार का लॉक सिस्टम मौजूद नहीं है? Which type of lock system is not present in smartphone? तो सबसे पहला ऑप्शन है इंक्रिप्शन, स्वाइप, पिन या फिर पैटर्न। तो आप सभी अपने फोन में कोई ना कोई लॉक सिस्टम इनेबल करके रखते हैं, जैसे कि स्वाइप, पिन या फिर पैटर्न। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए इंक्रिप्शन। कोई भी लॉक सिस्टम नहीं होता है। इंक्रिप्शन का इस्तेमाल किया जाता है जो मैसेज होता है या इंफॉर्मेशन को सेंड करने से पहले इंक्रिप्ट किया जाता है ताकि उस इंफॉर्मेशन को सिक्योरली सेंड किया जा सके। तो इंक्रिप्शन कोई भी लॉक सिस्टम नहीं है। और इसी पे बेस्ड एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्वाइप, पिन, पैटर्न में से कौन सा लॉक सिस्टम है जो सिक्योर नहीं है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए इन तीनों में से कौन सा ऐसा लॉक सिस्टम है जो सिक्योर नहीं है। और अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा स्वाइप, क्योंकि स्वाइप में कोई भी हमारे मोबाइल फ़ोन को अनलॉक कर सकता है। सिंपली क्या करना है, उसको स्क्रीन पे स्वाइप करना है और इसमें किसी भी प्रकार के पिन या पैटर्न की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो सबसे अनसिक्योर लॉक सिस्टम वो है स्वाइप। ओके, तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, देय राशि को कम करने के लिए हम ई कॉमर्स पर क्या उपयोग करते हैं? UPI, credit card, debit card या फिर कूपन कोड। तो जब आप कहीं पे ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो वहाँ पे जो देय राशि होती है उसको कम करने के लिए इनमें से किसका इस्तेमाल करेंगे? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं। इससे जो हमारा टोटल पेमेंट अमाउंट होता है वो कम हो जाता है। और अगला क्वेश्चन है, लैंडस्केप क्या है? पृष्ठाकार, पेज लेआउट, पेज ओरिएंटेशन या फिर उपरोक्त सभी। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। तो लैंडस्केप क्या है? एक पेज लेआउट है। पेज लेआउट दो तरह के होते हैं, एक होता है लैंडस्केप और दूसरा होता है पोर्ट्रेट। इसी पे बेस्ड और भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे पूछा जाता है एमएस वर्ड में डिफॉल्ट पेज ओरिएंटेशन क्या होता है, तो ये पोर्ट्रेट होता है। और इसी तरीके से अगर हम राइटर की बात करें या कैल्क की बात करें, एक्सेल की बात करें, तो इन सभी में जो डिफॉल्ट पेज ओरिएंटेशन होता है वो होता है पोर्ट्रेट। और अगर हम पावर पॉइंट या इंप्रेस की बात करें तो यहाँ पे जो पेज ओरिएंटेशन डिफॉल्ट होता है वो होता है लैंडस्केप। तो ये याद कर रखिएगा, इसमें कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस तरह के। और अगला क्वेश्चन है, यदि कोई कंपनी नोट्स की संख्या बढ़ाती है तो क्या प्रभावित होगा? प्रदर्शन, विश्वसनीयता, सुरक्षा या फिर उपरोक्त सभी।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रदर्शन। जब किसी नेटवर्क में नोड्स की संख्या बढ़ती है तो उसकी स्पीड कम हो जाती है, मींस वहाँ पे प्रदर्शन कम होगा उसका। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। और अगला क्वेश्चन है, आप पृष्ठभूमि में एक प्रतिक्रिया या कार्यक्रम कैसे चला सकते हैं? तो किसी भी प्रोग्राम या प्रोसेस को बैकग्राउंड में चलाने के लिए लाइनक्स से जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रोसेस को या प्रोग्राम को बैकग्राउंड में रन करने के लिए इनमें से किसका इस्तेमाल किया जाता है? और ये क्वेश्चन पिछले महीने ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है और ऑलमोस्ट इसमें मैक्सिमम जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सभी पिछले महीने ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option E and. B I editor पे एंड कमांड का इस्तेमाल किया जाता है प्रोग्राम नेम के साथ में, ताकि उस प्रोग्राम को बैकग्राउंड में या उस प्रोसेस को बैकग्राउंड में रन किया जा सके। और अगला क्वेश्चन है, किसी फाइल में यूजर लॉगिन सेशन रिकॉर्ड करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो ये भी क्वेश्चन जुड़ा हुआ है लाइनक्स से, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which command is used to record user login session in a file? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C script. Login session record करने के लिए स्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया जाता है। स्क्रिप्ट एक कमांड होता है जिसको हम लाइनक्स में इस्तेमाल करते हैं लॉगिन सेशन को रिकॉर्ड करने के लिए। और अगला क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग सिस्टम नाम प्रदर्शित करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो इसी पे बेस्ड एक कल भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था, अगर आपने कल का ऑनलाइन टेस्ट का वीडियो देखा होगा तो याद आ रहा होगा। और वो क्वेश्चन था विंडो बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम देखने के लिए। और इस क्वेश्चन में पूछा गया है लाइनक्स से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। अगर लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका वर्जन या ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम प्रदर्शित करने के लिए इनमें से किस कमांड का इस्तेमाल किया जाएगा। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। You name एक कमांड होता है जिसका इस्तेमाल करके आप ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम प्रदर्शित कर सकते हैं या फिर डिस्प्ले कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, किसी फाइल को प्रिंट करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? और ये भी क्वेश्चन लाइनक्स पे बेस्ड है। तो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में अगर आप किसी फाइल को प्रिंट करना चाहते हैं तो इनमें से किस कमांड का इस्तेमाल करेंगे? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option D L P R. यहाँ पे इसको ध्यान रखिएगा, I P R नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे एल पी आर लिखा गया है क्योंकि सभी जो कमांड्स हैं वो लोअर केस लेटर में लिखे गए हैं और इसमें एल पी आर एक कमांड होता है जिससे हम फाइल को प्रिंट करने के लिए लाइनक्स में इस्तेमाल करते हैं। और अगला क्वेश्चन है, कैश मेमोरी को डी रैम चिप के उपयोग से क्रियान्वित मीन्स इंप्लीमेंट किया जाता है।
और डी रैम का फुल फॉर्म होता है डायनेमिक रैम और इसी तरह की एक और रैम होती है जिसको static RAM means S RAM के नाम से जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारी कोई लाइव क्लास या लाइव टेस्ट स्टार्ट होता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फॉल्स। कैश मेमोरी इंप्लीमेंट करने के लिए एस रैम का इस्तेमाल किया जाता है, मींस स्टैटिक रैम का इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, एक डिस्क में गोलाकार डिस्क होती है जो एक पतली धातु या कुछ अन्य सामग्री के साथ लेपित होती है जो अत्यधिक परावर्तक होती है। तो सबसे पहला ऑप्शन है hard disk, magnetic disk, optical disk या फिर फ्लॉपी डिस्क। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी ऑप्टिकल डिस्क। और इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऑप्टिकल डिस्क में पतली सी फिल्म किस धातु की इस्तेमाल की जाती है, तो ये होता है एल्युमिनियम की एक पतली सी फिल्म इस्तेमाल होती है। अगर आप सीडी या डीवीडी में देखेंगे जो चमकीला पदार्थ होता है वहाँ पे एक बहुत पतली सी एल्युमिनियम की फिल्म का इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, ऑप्टिकल डिस्क में उपयोग की जाने वाली तकनीक कौन सी है? रिफ्लेक्टिव, रिफ्रैक्टिव, लेजर बीम या फिर डिफ्रैक्शन? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी लेजर बीम। इसमें डेटा को रिकॉर्ड करने के लिए लेजर बीम का इस्तेमाल किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे बड़ा हडूप क्लस्टर है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, याहू या फिर अमेजॉन। और ये क्वेश्चन जुड़ा हुआ है क्लाउड कंप्यूटिंग से, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो जल्दी हम इसको ऑनलाइन ट्रिपल सी क्लासेस में काफ़ी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। ऑनलाइन क्लासेस का टाइम है शाम को 9 बजे, तो आप डेली हमारे साथ 9 बजे जुड़ सकते हैं और ऑनलाइन क्लास अटेंड करते रहिए। यहाँ पे मैं पूरा का पूरा triple C new syllabus complete कर रहा हूँ, तो आप यहाँ से सिलेबस कंप्लीट करते रहें और साथ में आप हमारे साथ इस तरह से ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ऑनलाइन टेस्ट का टाइम है seven thirty P M. Okay, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी फेसबुक। फेसबुक दुनिया का सबसे बड़ा हडूप क्लस्टर है। और अगला क्वेश्चन है, थ्री डी प्रिंटर दुनिया की वस्तुओं को प्रिंट करता है। तो आप सभी को पता होगा थ्री डी प्रिंटर का क्या इस्तेमाल होता है, कहाँ पे इसका इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ट्रू। थ्री डी प्रिंटर का इस्तेमाल किया जाता है ऑब्जेक्ट को या फिर वस्तुओं को प्रिंट करने के लिए।
और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में ट्रैक चेंज ऑप्शन किस मेन्यू में होता है? इंसर्ट, एडिट, व्यू या फिर टूल्स। तो लिब्रे ऑफिस राइटर के वीडियोस में प्रैक्टिकली मैं बता चुका हूँ ट्रैक चेंज क्या होता है, इसका हम किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखे हैं तो ट्रिपल सी न्यू सिलेबस नाम की एक प्लेलिस्ट है, यहाँ से आप ट्रिपल सी का पूरा नया सिलेबस देख सकते हैं और यहाँ पे आपको लिब्रे ऑफिस राइटर, कैल्क, इम्प्रेस इन सभी के वीडियोस मिल जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, एडिट मेन्यू के अंदर होता है ट्रैक चेंज का ऑप्शन और इसका इस्तेमाल किया जाता है जैसे आप कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं और ट्रैक चेंज इनेबल करने के बाद आप ये पता करना चाहते हैं कि इस डॉक्यूमेंट में कहाँ कहाँ पे क्या-क्या एडिट किया गया है, क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं। तो इसको हम ट्रैक करने के लिए ट्रैक चेंज ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा साइबर सुरक्षा खतरे का एक प्रकार नहीं है? तो सबसे पहला ऑप्शन है denial of service, man in the middle attack, phishing या फिर पायरेसी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर कई सारे और भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिनायल ऑफ सर्विस क्या होता है। तो अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई यूज़र है और ये किसी एक पर्टिकुलर साइट को एक्सेस करना चाह रहा है जो कि यहाँ पे सर्वर पे स्टोर है, तो उस केस में क्या होता है, कुछ हैकर्स होते हैं जो डिनायल ऑफ सर्विस का इस्तेमाल करते हैं और इसकी जो लाइंस होती है उसको ब्लॉक कर देते हैं। मान लीजिए एक हैकर यहाँ पे बैठा हुआ है, जब आप इसको एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो आपके पास एक रिवर्स मैसेज आएगा, सर्विस अनअवेलेबल। मीन्स इस तरीके से ये इसको ब्लॉक कर देता है इस सर्वर को कि ये सर्वर अपनी जो सर्विसेज होती हैं वो कस्टमर तक या क्लाइंट तक नहीं भेज पाता है। तो ये होता है डिनायल ऑफ सर्विस। और अगर हम बात करें man in the middle attack की, तो यहाँ पे मान लीजिए कोई सर्वर है इस जगह पे और यहाँ पे कोई कस्टमर है। अब ये कस्टमर क्या करता है, कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ से रिट्रीव करना चाहता है इस सर्वर से। तो यहाँ पे हैकर्स क्या करते हैं, man in the middle attack में यहाँ पे अपना जाल बिछा देते हैं लाइन के बीच में, और यहाँ पे जब भी कोई क्लाइंट कोई भी रिक्वेस्ट भेजता है सर्वर के पास तो उससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होती हैं उसको ये कैप्चर करते रहते हैं और उसको बाद में कहीं पे भी मिसयूज कर सकते हैं। तो ये होता है man in the middle attack. और अगर हम फिशिंग की बात करें तो फिशिंग भी एक हैकिंग टेक्निक होती है। इसमें क्या होता है, कुछ फेक पेजेस डिज़ाइन किए जाते हैं। जैसे कि आप कहीं फेसबुक पे लॉगिन करते हैं तो उसका जो लॉगिन पेज होता है उसी सेम टाइप का एक अलग से पेज ये लोग डेवलप करते हैं और यहाँ पे अगर आप कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन इनपुट करते हैं तो वो इन्फॉर्मेशन इनके पास चली जाती है जिसका ये बाद में मिसयूज कर सकते हैं। तो ये होता है फिशिंग। और अगर हम पायरेसी की बात करें तो ये साइबर सुरक्षा खतरे का एक प्रकार नहीं। इट मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी पायरेसी। अब पायरेसी क्या होता है? पायरेसी जो कॉपीराइटेड सॉफ्टवेयर्स होते हैं या वीडियोस होते हैं या जो भी कंटेंट है जो कॉपीराइट है उसकी डुप्लीकेट कॉपी बनाना पायरेसी कहलाता है। ओके, तो आई होप समझ में आ चुका होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है, जिन्होंने एनालिटिकल इंजन का मूल आविष्कार किया। काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, हालांकि आप सभी को पता होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए चार्ल्स बेबेज, जिन्होंने एनालिटिकल इंजन की रूपरेखा तैयार की थी और इन्होंने सबसे पहला मैकेनिकल कंप्यूटर डेवलप किया था जिसका नाम है डिफरेंस इंजन।
और अगला क्वेश्चन है, आप अपनी क्रिप्टो करेंसी को कहाँ स्टोर करते हैं? ई वैलेट, क्लाउड, ईमेल या फिर बैंक? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, ई वैलेट के अंदर क्रिप्टो करेंसी को स्टोर किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, सी एस एस का पूर्ण रूप क्या है? ये काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, पिछले दो महीने से कई बार ये पूछा जा चुका है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C, cascading style sheets C S S का फुल फॉर्म होता है। और इसका इस्तेमाल किया जाता है वेब पेजेस को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, और एक ये कोडिंग होती है जिसको हम एच टी एम एल कोड्स के साथ में इस्तेमाल करते हैं। और अगला क्वेश्चन है, उमंग ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? NPCI, national payment corporation of India, या फिर यूपीआई, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। इनके फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा, कई बार यूपीआई का फुल फॉर्म पूछा जाता है और एनपीसीआई का भी फुल फॉर्म पूछा जाता है, या फिर ministry of electronics and information technology, या फिर इनमें से कोई नहीं। और उमंग का फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आप चाहें तो इसको भी नोट डाउन कर सकते हैं। Unified mobile application for new age governance इसका फुल फॉर्म होता है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C, ministry of electronics and information technology. और अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप है। अब यहाँ पे देखिए अच्छी तरीके से इसको समझिएगा, यहाँ पे चार बार डब्ल्यू लिखा गया, अगर तीन बार होता तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता वर्ल्ड वाइड वेब। और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इससे जुड़ा हुआ एक फैक्ट भी है जिसको अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, world wide web worm. अब ये पूछा जा सकता है कि डब्ल्यू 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 क्या है, तो एक सर्च इंजन है और ये सबसे पहला सर्च इंजन था, एक तरीके से इसकी रूपरेखा रखी गई थी, लेकिन ये पहला सर्च इंजन नहीं बन पाया क्योंकि इसकी लॉन्चिंग की डेट काफ़ी लेट हो गई, जिसकी वजह से ये पहला सर्च इंजन नहीं बन पाया। और इसका जो प्रारूप था सबसे पहले तैयार किया गया था और ये सबसे पहले वर्ल्ड का सबसे पहला सर्च इंजन होने वाला था, लेकिन इसको लॉन्च किया गया 1994 में, जिसकी वजह से ये सबसे पहला सर्च इंजन नहीं बन पाया। और जो अगर हम सबसे पहले सर्च इंजन की बात करें तो आर्ची एक सबसे पहला सर्च इंजन है जिसको 1990 में लॉन्च कर दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option B, world wide web. Okay, तो आज के टेस्ट का ये लास्ट क्वेश्चन है, उम्मीद करते हैं इससे काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और आप चाहें तो मैं इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप इन सभी पे फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट W W W dot gyan X P dot com पर विजिट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारी कोई लाइव क्लास या लाइव टेस्ट स्टार्ट होता है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं ठीक शाम को नौ बजे ट्रिपल सी ऑनलाइन क्लास में। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.